हेलो दोस्तों, my youtube channel medico adda पर आपका स्वागत है। तो दोस्तों आज मैं neet ug 2021 एस्पिरेंट के लिए एक बिगेस्ट लेटेस्ट अपडेट लेके आया हूँ। उसी अपडेट के बारे में इस video में हम बात करेंगे। तो बहुत दिनों से neet ug 2021 एस्पिरेंट के मन में डाउट थे कि सर इसके neet 2021 के एग्ज़ाम जो डेट है वो कब है, इसके एप्लीकेशन फॉर्म कब से स्टार्ट होंगे, एग्ज़ाम पोस्टपोन होगी या फिर नहीं होगी, सिलेबस क्या रहने वाला है और एग्ज़ाम पैटर्न है वो क्या रहेगा, ऑफलाइन होगा ऑनलाइन होगा और ये साल में एक बार ही होगी या दो बार ही होगी। तो इन्हीं डाउट्स को क्लियर करने के लिए danik bhaskar ने आज एक आर्टिकल रिलीज़ किया गया है। उसी आर्टिकल के बारे में इस video में हम बात करने वाले हैं। ओके गाइस, तो गाइस video इंपॉर्टेंट होने वाला है, इसलिए video को बिल्कुल भी स्किप ना करें और video को एंड तक देखें। ओके दोस्तों, तो video को स्टार्ट करते हैं बिना देर के, video को एंड तक बने रहे। हेलो दोस्तों, तो neet ug 2021 के एग्ज़ाम को लेकर स्टूडेंट के बीच में काफ़ी सारे कन्फ्यूजन थे और उन्हीं कन्फ्यूजन को दूर करने के लिए आज danik bhaskar ने एक आर्टिकल रिलीज़ किया गया है और उसी आर्टिकल के बारे में इस video में हम बात करने वाले हैं। ओके दोस्तों, तो देखते हैं इस आर्टिकल से आपके डाउट जो है वो क्लियर होते हैं या फिर नहीं। अगर दोस्तों आपके डाउट क्लियर होते हैं तो आप मुझे कमेंट करके बताना। ओके दोस्तों, नीट के यहाँ पर आर्टिकल में दे रखा है कि नीट के जो एंट्रेंस एग्जाम है वो गर्मियों में होते हैं और इससे लेकर भी बच्चों में कन्फ्यूजन था, जैसे कि कितने फेज में होगा और कब होगा, मतलब ये एक साल में एक बार ही होगा और ये मई में होगा या फिर जून जुलाई में होगा। तो ये बच्चों के बीच में डाउट था, तो इस डाउट को इन्होंने क्लियर किया है। यहाँ पर इन्होंने सीधे सीधे बोला है कि इसमें जेई की तुलना में बहुत कम बच्चे बैठते हैं, इसलिए इसका एग्ज़ाम वैसे ही होगा जैसे पहले होते आया। मतलब इसका एग्ज़ाम जो है वो पहले होता था वैसे का वैसा ही होगा, इसमें कुछ चेंजेस नहीं किए जाएंगे। आपका जो सिलेबस है वो भी वही रहेगा जो पिछले साल था, आपका सिलेबस भी रिड्यूस नहीं किया जाएगा और एग्ज़ाम जो पैटर्न है वो ऑफलाइन ही रहेगा, ऑनलाइन नहीं होगा। ओके दोस्तों, और एक साल में एक ही बार एग्ज़ाम होने वाला है। तो दोस्तों I hope ये डाउट जो है वो आपके क्लियर हुए होंगे। अगर फिर भी क्लियर नहीं होते तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं। दूसरा ये डाउट ये था कि इसके एप्लीकेशन जो फॉर्म है वो कब से स्टार्ट होंगे, तो ये भी इन्होंने यहाँ पर सीधा सीधा मेंशन कर रखा है कि इसके जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो मार्च में स्टार्ट हो जाएंगे। देख सकते हो यहाँ पर दे रखा है कि M H R D minister ने जानकारी दी है कि मार्च में ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म स्टार्ट हो जाएंगे। तो आपके एप्लीकेशन जो फॉर्म है वो मार्च में स्टार्ट हो जाएंगे और इसके ऑनलाइन करेक्शन जो है वो अप्रैल में होंगे। ओके दोस्तों, तो आपके एप्लीकेशन फॉर्म जो है वो मार्च में स्टार्ट कर दिए जाएंगे। और दूसरा डाउट ये है कि इसके एग्ज़ाम जो है वो कब होगा, मई में होगा या फिर जून जुलाई में होगा। ओके दोस्तों, तो इस डाउट को क्लियर करने के लिए भी इन्होंने सीधा सीधा यहाँ पर मेंशन कर रखा है कि इसके जो एडमिट कार्ड है वो मई में रिलीज़ किए जाएंगे।
तो दोस्तों ये अगर यदि एडमिट कार्ड मई में रिलीज़ किया जा रहा है तो फिर आपका जो एग्ज़ाम है वो मई में तो नहीं होने वाला, आपका एग्ज़ाम या तो जून या फिर जुलाई में होने वाला है। ओके दोस्तों, तो ये तो कंफर्म है कि आपका जो एग्ज़ाम है वो पोस्टपोन्ड होगा। ओके दोस्तों, इन्होंने यहाँ पर क्लियर मेंशन किया हुआ है कि आपका मई में एडमिट कार्ड रिलीज़ किया जाएगा। अगर एग्ज़ाम जो है वो मई में होता 1 या 2 मई को, तो आपका एडमिट कार्ड उससे 10 या 15 दिन पहले रिलीज़ किया जाता। तो दोस्तों एडमिट कार्ड यदि मई में रिलीज़ किया जा रहा है तो आपका एग्ज़ाम जो है वो मई में तो नहीं होने वाला, मतलब ये कंफर्म है कि आपका एग्ज़ाम जो है वो पोस्टपोन्ड होगा, जून या जुलाई में होगा। ओके दोस्तों, तो आई होप आपके सारे डाउट क्लियर हुए होंगे। अगर फिर भी नहीं हुए तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं। ओके दोस्तों, तो आई होप ये video आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आए तो video को लाइक करना, इन ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना। और यदि दोस्तों हमारे चैनल पर नया हो और मेडिकल काउंसिल से रिलेटेड एक्यूरेट इन्फॉर्मेशन सबसे पहले पाना चाहते हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, इन बेल आइकन को प्रेस करें। ओके दोस्तों, तो आज की video में यहाँ तक ही, मिलते हैं नेक्स्ट video में एक नए अपडेट के साथ। जब तक के लिए thank you and good bye, मिलते हैं नेक्स्ट video में।